Hello everyone, AMU class 11 self finance 2023 का एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो 5 अगस्त 2023 है और एप्लीकेशन की जो फॉर्म फीस है वो टू फिफ्टी रुपीज़ है। तो आज के इस वीडियो में एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने जा रहे हैं, लाइव एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने जा रहे हैं, कैसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है और आपको कैसे चॉइस फिलिंग करनी है, ये सब ऑनलाइन करके आपको मैं दिखाता हूँ, ताकि आप जो भी लोग AMU self finance का फॉर्म फिल करना चाहते हैं वो लोग इस वीडियो को देख करके AMU self finance का फॉर्म फिल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें कि AMU self finance में एडमिशन पाने के लिए कट ऑफ कितना जाता है, तो एक्सटर्नल का जो कट ऑफ जाता है साइंस में अगर हम बात करें तो लास्ट ईयर या इसके पहले भी 40 या 42 नंबर के, 40 या 42 मार्क्स के ऊपर जिसका रहता था उसी का AMU self finance में आ पाता है। अगर 40 नंबर से नीचे तो थोड़ा मुश्किल रहता है एडमिशन मिल पाना AMU self finance में। लेकिन जिसके भी 15 नंबर से ज़्यादा हैं, 15 नंबर से ज़्यादा अगर 16 नंबर भी हैं तो आप एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ये है कि 15 मार्क्स कम से कम होने चाहिए आपका जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ है 2023 का। अगर आपने साइंस का दिया था तो साइंस का फिल कर सकते हैं और आर्ट्स या कॉमर्स का दिया था तो उसका कर सकते हैं। तो चलते हैं फॉर्म फिल करके देखते हैं कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना है ऑनलाइन AMU self finance का। तो सबसे पहले इसके लिए आपको क्या करना है कि वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट पे जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा नोटिसेज एंड अपडेट में, और इसमें आपको दिख जाएगा notification and registration form for admission to class 11 self finance. तो इसको जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, और ये गाइड टू एडमिशन है इंटरनल कैंडिडेट्स के लिए, एक्सटर्नल कैंडिडेट्स के लिए। इस पे ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर के देख सकते हैं। अभी चलते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते हैं, कैसे फिल करना होता है। तो self finance scheme registration form, इस पर आप ओके करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि लॉगिन और रजिस्टर दिख रहा है, तो आपको रजिस्टर पे जाना है। रजिस्टर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म इंटर कर, एप्लीकेशन नंबर इंटर करना है। तो चलते हैं एप्लीकेशन नंबर इंटर करते हैं। इसके बाद रोल नंबर इंटर करना है, एप्लीकेशन के बाद रोल नंबर, रोल नंबर के बाद आपको क्या करना है कि ईमेल आईडी इंटर करना है। तो ईमेल आईडी इंटर कर देते हैं। ईमेल आईडी इंटर करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको पासवर्ड एक बनाना होगा, तो पासवर्ड बना लेते हैं।
उसके बाद आपको एप्लीकेशन नंबर हो गया, रोल नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गया, कंफर्म ईमेल आईडी हो गया, पासवर्ड हो गया। दो बार पासवर्ड इंटर करना है, दो बार ईमेल आईडी और आपको रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो डिटेल है अपने आप आ जाएगा। यहाँ पे डिटेल इंटर करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फादर्स नेम, मदर्स नेम और सब कुछ आपका, आपका जो कोर्स कोड है जो आपने अप्लाई किया था पहले वो आपका आ जाएगा। और आप, आप देख सकते हैं यहाँ पे course 11 science and diploma engineering आ गया। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे जाना है अपडेट प्रेफरेंस में। अपडेट प्रेफरेंस में क्या करना है आपको, सेलेक्ट वन। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि सीनियर सेकेंडरी गर्ल्स स्कूल पहले पे सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद AMU girls school second पे। अगर बॉयज़ हैं तो बॉयज़ क्या कर सकते हैं कि Syed Hamid senior secondary school first पे रख सकते हैं और एसटीएस स्कूल मिंटो जो है वो सेकंड पे कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं चॉइस फिलिंग हो गई। चॉइस फिलिंग के बाद आपको क्या कर देना, सेव कर देना है। तो आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म हो गया। और please note that after successfully making the payment, हाँ तो ये अपडेट प्रेफरेंस हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है कि एक बार चेक कर लेते हैं प्रेफरेंस में, अपडेट प्रेफरेंस, हाँ सेव प्रेफरेंस, ये पहले पे हो गया सीनियर सेकेंडरी स्कूल गर्ल्स और दूसरे पे AMU girls school, okay. उसके बाद आपको क्या करना है कि मेक पेमेंट करना है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है preference number one senior secondary school girls और दूसरे पे AMU girls school. तो इस तरीके से आपका फॉर्म हो गया। उसके बाद क्या करना है, आपको पेमेंट पे जाना है, make a payment. Make a payment पे two fifty rupees two fifty rupees form fees है और जो एडमिशन फीस फीस है वो सत्ताईस हज़ार रुपये है पूरे साल की। उसके बाद आपको कोई भी पैसा नहीं सबमिट करना होता है सत्ताईस हज़ार जमा करने के बाद, वो एडमिशन फीस है। अभी आपको सिर्फ और सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज़ पे करना है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है। तो मैं क्यू आर कोड से करने जा रहा हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और ये आ गया है। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे मोबाइल नंबर आ चुका है और ये ठीक है। तो यूपीआई क्यूआर पे चले जाते हैं, यूपीआई क्यूआर। तो उसके बाद क्या करना है आपको, कंटिन्यू। आप कैसे भी कर सकते हैं, आपके पास एटीएम कार्ड है आप एटीएम कार्ड से कर सकते हैं, या फिर यूपीआई से करना चाहिए यूपीआई से, या फिर क्यूआर कोड से करना चाहे तो क्यूआर कोड से कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्यूआर कोड आ चुका है। क्यूआर कोड को मैं स्कैन कर लेता हूँ मोबाइल से, जैसे नॉर्मल पेमेंट करते हैं इसी तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ से पेमेंट करने जा रहा हूँ मोबाइल से। मैंने यहाँ से पेमेंट कर दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं सक्सेसफुल दिखा रहा है, पेमेंट 250 सक्सेसफुल। आप देख सकते हैं यहाँ पे सही तरीके से पेमेंट भी हो चुका है और रिसिप्ट जनरेट हो चुका है। तो ये था एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का तरीका AMU self finance का, मैंने आपको बता दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रांजैक्शन डेट आ चुका है, रिसिप्ट आ चुका है और स्टेटस भी आ चुका है। तो ये पूरा एप्लीकेशन फॉर्म इनका AMU class 11 का फिल किया जा चुका है।
अब इनको वेट करना होगा 15 से 20 दिन का, और रिजल्ट का वेट करना होगा और रिजल्ट आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी और चैनल पे भी मैं आपको बताऊंगा। तो सारे लोग क्या करें कि चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें और इस वीडियो को भी लाइक कर लें। अगर किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी स्टूडेंट को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवाना है AMU class 11 self finance का, तो वो हमें मेल कर सकता है SCI Aligarh at the rate Gmail dot com पर और पेड होगा, ऐसा नहीं है कि फ्री में फॉर्म फिल किया जाएगा, टीम के थ्रू फॉर्म फिल किया जाएगा, पेड होगा। तो ठीक है, ओके, थैंक यू।